साउथ इंडियन डोसे में सेजवान का तड़का हम पहली बार ट्राइ करने जा रहे हैं पूरी टिक की जाती है इसमें नहीं नहीं सब पर लगेगी आचा ओल यूजी नहीं करते आप यह देखिए गजब यार फरस टाइम खाने जा रहे हैं यह सेजवान डोसा नबर पर कहा ह यह बाइट चटनी रेड़ वाली और यह था रहे हैं हम तो दोस्तों आज हम आगे हैं कैथल में सेक्टर बीस उड़्डा मार्केट में और अशोक डोसे वाले भीया बनाएंगे आज हमारा शेजवान डोसा जो कैथल वालों का सबसे ज़्यादा फेवरेट है आज कल यह बेटर डाला भीया ने यह देखिये डोसे का बेटर लगा एक साथ पांच-पांच डोसा बनाते हैं हमारे अशोक बईया और कितने साल से हैं शाड़े तीन साल से हैं इससे पहले का करते थे नोकरी करता है नोकरी करता है नोकरी छोड़के काम मतलब समझा नहीं है पहले जैसे यहाँ अपना काम करा हूँ है किसी और क्या बराते दे डोसा बराते दे बैरी ओडिया देखिए एक साथ एक दो तीन चार यह पांच जो से तयार होंगे हमारा है सिजवान डोसा जो 90 रुपीज का भी है नहीं सिजवान कितने का है 90 का है अच्छा अब यहने मसाले के अंदर सिजवान सौस मिलाई है और उसके बाद यह देखिए अमुल की टिक्की जाएगी अब यह यह अच्छा आप मुल बटर में सारे डूसे बहुत बढ़िया था बैसाब काफी देर से आयों हम यह आपर लेकिन हमारा नमबर नहीं आया भी यह यह शिजवान मसालगा वह यह द्याम का मसाला डाल दिया भी है उसमें मैं साउथ इंडियन डोसे में शिजवान का तड़का प फीड रहती है भाइसाब सांबर जो है कि यह डल चुका है चटनी है साथ में वाइट है और रेड चटनी है और टेस्ट करके हम बताएंगे आपको कैसा है मसाले डोसे में सेजवान का तड़गा हाँ यह देखिए गजब यार फर्स टाइम खाने जा रहे हैं यह सेजवान डोसा नुबर पे का है यह वाइड चटनी रेड वाली और यह था रहे हैं अग्जक्ली जो मसाले डोसा में सेजवान सौसाइड की गई है वाकर बहुत अच्छा तेस्ट दे रही है थोड़ा चाइनीज तच आ गया इस मसाले डोसे में साउथ इंडिन डोसे में तो मेरे साबसे कुछ नया ट्राइ करना चाहते हैं तो यहां पर आके आपको ट्राइ करना चाहिए इनका सांबर भी अच्छा है टिक टाक है नारिल की चटनी और लाल चटनी का टेस्ट भी उम्दा है जहां पर आएं और अब शोग भया का शेजवान डोसा एक बार जरू ट्र कि अच्छा है नोमें वीडियो पसंदा आए वीडियो को शेयर कीजिए युटो पर सब्सक्राइब कीजिए फैस्बर लाइक कीजिए फॉलो कीजिए तेक तरे एक शुद्धा पूच्छा है थैंक यू